अभी हम बात करें हैं copper tea के बारे में या contraception के methods में intra-utrine devices या वो devices जो बच्चेदानी के अंदर रखी जाती हैं ताके वक्फा किया जा सके मैं पहले भी इस बारे में बात कर चुकी हूँ कि ये दो तरह की devices होती हैं एक वो जो के copper containing है या जिने copper tea कहा जाता है या जिने copper का चला कहा जाता है और इसके साथ-साथ कुछ medicated devices हैं जिने माईरीना के नाम से जाना जाता है आज हम बात कर रहे हैं copper tea के बारे में copper tea के बारे में मैं इतना ज़ादा stress क्यों दे रही हूँ या मैं दूसरे जो medicated devices हैं उनके बारे में ज़ादा discussion इसलिए नहीं कर रही क्योंकि हमारे हाँ copper tea easily available है बहुत easily आपको कहीं से भी मिल जाता है और दूसरी बात है कि बहुत ज़ादा cost effective है जबकि माइडीना या वो copper teas या वो intra-utrine devices जिनके अंदर medicines होती है जिने हम माइडीना के नाम से जानते हैं वो थोड़ी से relatively expensive होते हैं इस session में हम बात करेंगे कि contra indications क्या है वो कौन सी conditions हैं कि जिनके अंदर आपने copper tea को इस्तमाल नहीं करना सबसे पहले आजाती है अगर आपको vaginal discharge का problem है या pelvic inflammatory disease के लिए आप treat हो रहे हैं means के बच्चेदानी ट्यूब या ovaries या उसके surrounding में कहीं पे भी आपको किसी भी किसम का infection चल रहा है तो उस सूरते हाल में आपने अपने gynecologist से discuss करना है और ये normally contra indicated होता है कि अगर कोई भी active infection हो तो इस device को बच्चेदानी के अंदर रखा जाए क्यूंकि ये device एक foreign material के तौर पे काम करती है तो infection में इसके use को कुछ अर्से के लिए hold कर देते हैं और उसके बाद हम इसको insert कर सकते हैं दूसरी condition अगर एक patient pregnant है या उसने पिछले cycle में या period के पिछले जो month था उसके अंदर किसी भी किसम का contraception use नहीं किया या patient को किसी भी किसम का doubt है that she can be pregnant तो ऐसी सूरते हाल में भी copper T का इस्तमाल नहीं किया जाता अगर uterine fibroids हैं यानि बच्चेदानी के अंदर किसी भी किसम की रसोली है बच्चेदानी का size बड़ा है या उसकी जो shape है बच्चेदानी की उसमें कोई problem है तो ऐसी condition में भी हम copper T का जो इस्तमाल है उसके बारे में patient को guide करते हैं कि वो उसको इस्तमाल ना करे उसकी वज़ा ये है कि अगर cavity या बच्चेदानी की जो अंदरूनी जिली है वो distorted होगी या उसकी size और उसका shape proper नहीं होगा तो इस copper T के निकल जाने के इमकानात या perforate कर जाने के इमकानात कुछ जादा हो जाते हैं अगर किसी भी patient को during periods बहुत ज़्यादा bleeding होती है या बहुत painful periods होते हैं तो ये तोनों conditions भी वो हैं कि जिनमें हम patient को advise करते हैं कि वो contraception का कोई और तरीका इस्तमाल करें और copper T को opt ना करें copper T के बारे में एक जो positive चीज है अभी तो हमने बात की कि वो कौन सी contra indications हैं या वो कौन सी conditions हैं जिसमें copper T इस्तमाल नहीं की जा सकती लेकिन उसके साथ साथ इस device के benefits भी बहुत जादा हैं बिकाज ये patient dependent device नहीं है अगर कोई भी patient अपनी regular medicine को लेना याद नहीं रख सकता या वो बार-बार doctor के पास नहीं जा सकता या patient किसी ऐसे area में है जहां पे medical facilities बहुत easily available नहीं हैं और doctor के पास बहुत ज़दा follow-ups नहीं किये जा सकते तो copper T एक बहुत अच्छा वकफे का तरीका ये इलाज है उमीद करती हूँ के copper T के बारे में ये वेला session आप लोगों के लिए बहुत helpful साबित होगा Thank you very much